अगर आप अपनी लाइफ में किसी भी प्रकार का स्ट्रेस फेस कर रहे हैं और स्पेशली अगर आप किसी भी टाइप के कंसल्टेंसी बिजनेस में हैं, चाहे आप डॉक्टर हैं, चाहे आप लॉयर हैं, वास्तु कंसल्टेंट हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, रेकी हीलर हैं, किसी भी टाइप के ऐसे व्यापार में, ऐसे बिजनेस में है, कंसल्टेशन बिजनेस में है जिसके अंदर व्यक्ति हमेशा परेशान स्थिति में आपके पास आता है, तो इस वीडियो को आपको ज़रूर देखना है, क्योंकि ये वीडियो जो है ना, इसके अंदर मैं आपके साथ एक बहुत ही अहम मुद्दा शेयर करूंगा जिसकी वजह से आप लोगों की लाइफ में स्ट्रेस हो रहा है। मेरे बहुत सारे Clients हैं जो लॉयर्स हैं, जो जजेस हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में है, पुलिस में है, उसके अलावा कंसल्टेंसी बिजनेस में है, वास्तु कंसल्टेंट्स भी मेरे क्लाइंट हैं, एस्ट्रोलॉजर्स भी मेरे क्लाइंट हैं। तो इन सभी जितने भी लोग जो कंसल्टेंसी बिजनेस में हैं या किसी ऐसे व्यापार में, किसी ऐसे बिजनेस में है जहां पे व्यक्ति परेशान स्थिति में इनके पास आता है, तो ऐसे लोग जो है ना, इनको अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा स्ट्रेस फेस करना पड़ता है। अब आप इमेजिन करो, एक वकील है, उसके पास एक व्यक्ति जाएगा तो वो क्यों जाएगा? अगर कोई व्यक्ति परेशान होगा तो ही वो वकील के पास जाएगा, ऐवें ही किसी बात के लिए तो वकील के पास कोई जाएगा नहीं। कोई डॉक्टर है, उसके पास कोई व्यक्ति आ, मीटिंग के लिए जाएगा, मिलने जाएगा, तो क्यों जाएगा? बीमारी की हालत में जाएगा। अगर अब जो जजेस हैं जो सारा दिन कोर्ट के अंदर बैठकर आ, सुनते हैं कि इसने ये किया, इसने वो किया, और उनको सबकी परेशानियां सुननी पड़ती हैं डिसीजंस लेने के लिए कि कौन सही है कौन गलत है, उनको इमेजिन कीजिए, वो पूरे दिन एक स्ट्रेस के माहौल में अपना पूरा दिन बिताते हैं। अगर मैं अपनी बात करूं, वास्तु कंसल्टेंट की बात करूं, तो मेरे पास भी दो कैटेगरीज आती हैं क्लाइंट की रूप क्लाइंट के रूप में। एक कैटेगरी वो जो लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशान है, वो लोग आते ही अपनी परेशानियां मेरे से डिस्कस करने लगते हैं, और दूसरे वो जो नया घर बना रहे हैं या जिनको लाइफ में growth चाहिए। तो जो पहली कैटेगरी है वो भी इसी कैटेगरी में आ गई, जो लोग लाइफ में परेशान है। तो मैंने अक्सर देखा कि जितने भी लोग जो कंसल्टेंसी के बिजनेस में हैं किसी भी प्रकार की, उनकी अपनी खुद की लाइफ बहुत डिस्टर्ब्ड है, उनकी अपनी खुद की लाइफ में बहुत स्ट्रेस है। तो ये जो स्ट्रेस है इसको ओवरपावर करना या ये स्ट्रेस आपको हो ही ना, क्यों हो रहा है, इस मुद्दे पे अगर हम चर्चा करें तो मैं आज आपको ना एक ही चीज बताऊंगा। देखो, बहुत सारी चीजें हो सकती है स्ट्रेस को ओवरपावर करने के लिए, लेकिन जिस चीज के लिए मैं आज आपके लिए वीडियो बना रहा हूं वो मुद्दा क्या है, वो रेमेडी क्या है, वो लॉजिक क्या है जिसकी वजह से लोगों को बहुत ज्यादा स्ट्रेस होता है। वो लॉजिक है आपकी टेबल पे रखा हुआ पानी का ग्लास। अब आपसे कोई भी क्लाइंट मिलने आता है, आप पूरा सिनेरियो इमेजिन कीजिए, एक क्लाइंट आया आपसे मिलने, वो आपके कैबिन में आके बैठेगा, आपके सामने आपकी Office चेयर पे कैबिन में आके बैठा। आपका Office बॉय क्या करेगा, उसके लिए पानी का ग्लास लेके आएगा। वो व्यक्ति क्या करेगा, या तो पूरा पानी पिएगा, अक्सर पूरा पानी कोई नहीं पीता, व्यक्ति एक घूंट मार के अरे जो ग्लास है इसको साइड में रख देता है, ठीक है। व्यक्ति एक घूंट मारता है और उसको साइड में रख देता है। Office बॉय बार बार डिस्टर्ब नहीं करता, वो एक बार पानी दे गया, उसके बाद अगर आप उससे चाय मंगाओगे तो वो चाय दे जाएगा, कुछ और खाने पीने का मंगाओगे तो वो कुछ और दे जाएगा। लेकिन जब वो पानी दे जाता है तो जो पानी के ग्लासेस होते हैं वो मीटिंग ओवर होने के बाद ही क्लीन होते हैं। अब होता क्या है, जब भी कोई व्यक्ति आपके पास आके बैठता है और आपकी टेबल पे वो पानी के ग्लासेस रखे होते हैं और वो व्यक्ति आपसे अपनी परेशानियां शेयर करने लगता है, साइंटिफिकली प्रूवन है कि जो पानी है, जल है, इसके अंदर मेमोरी सेल्स होते हैं। अभी जो मैं बोल रहा हूं, मैं बार-बार स्ट्रेस की बात कर रहा हूं, मैं बार-बार टेंशन की बात कर रहा हूं, मैं बार-बार एंग्जाइटी की बात कर रहा हूं, तो जो ये नेगेटिव वर्ड्स मैं अभी अपने मुंह से इस्तेमाल कर रहा हूं वो सारे इस पानी के मेमोरी सेल्स में स्टोर होते जा रहे हैं। तो होता क्या है, एक व्यक्ति आया आपके पास और उसने अपनी सारी परेशानियां आपके साथ डिस्कस करनी शुरू कर दी। आप वो परेशानियां सुन रहे हो, आप उसके समाधान के बारे में सोच रहे हो, किसी भी फील्ड में हो आप, आप वो परेशानियां भी सुन रहे हो, उसके समाधान के बारे में भी सोच रहे हो और आपने उस व्यक्ति को समाधान देके भेज दिया। करते क्या हो आप, उस व्यक्ति के जाने के बाद जो वो आपका पानी का ग्लास होता है आप उसको उठा के पी लेते हो। अब जितने भी नेगेटिव और जितने जितने भी नेगेटिव वर्ड्स या जितने भी आपके क्लाइंट की नेगेटिव बातें होती हैं वो उस पानी के मेमोरी सेल्स में स्टोर हो जाती हैं और आप क्या करते हो, इस पानी को आप ग्रहण कर लेते हो, इस पानी को आप पी लेते हो। तो जितनी भी नेगेटिविटी होती है वो आपके शरीर के अंदर जाके आपके शरीर में मिल जाती है। एक व्यक्ति आपके पास आता है, बहुत टेंशन में है, बहुत एंजाइटी में, उसने आपसे अपनी बात शेयर की, आपने सुना, आपने उसको या तो समाधान दे दिया या उसको कह दिया चल भाई ठीक हो जाएगा, कोई बात, स्ट्रेस मत ले, हो जाएगा ठीक, ठीक है। वो व्यक्ति तो चला गया, आपने भी अपने दिमाग से वो बातें निकाल दी, क्योंकि आपका रोज का प्रोफेशन है, एक डॉक्टर है, उसके पास दिन में 20, 30, 50, 100 पेशेंट्स आते हैं, ठीक है। हर पेशेंट उसके उससे अलग अलग तकलीफ अपनी शेयर करता है, डॉक्टर सुनता है, दवाई लिख के दे देता है। मेरे पास भी रोज बहुत सारे Clients आते हैं, मैं भी उनकी परेशानियां सुनता हूं और उनको उपाय लिख के दे देता हूं कि भैया ये उपाय आपको करने हैं, या साइट विजिट्स प्लान हो जाती हैं। लेकिन मैं एक प्रैक्टिस को फॉलो करता हूं। मैं प्रैक्टिस क्या फॉलो करता हूं? मैं कभी भी अपनी टेबल पे पानी का गिलास नहीं रखता। अगर मेरे सामने कोई क्लाइंट बैठे होते हैं और अगर मेरी उनसे कभी भी चर्चा चल रही होती है तो बाय चांस अगर मेरी टेबल पे पानी का ग्लास है तो मैं ये मेक श्योर करता हूं कि क्लाइंट अगर कोई भी नेगेटिव बातें करता है तो मैं कभी भी उस जल को, कभी भी उस पानी को ग्रहण ना करूं, क्योंकि वो पानी जो है, पानी के अंदर मेमोरी सेल्स जो है वो क्लाइंट की सारी नेगेटिविटी को सुनते हैं और उनको अपने अंदर स्टोर कर लेते हैं। ये साइंटिफिकली प्रूवन है। आप चाहो तो गूगल पे इस बात का, इस बात के बारे में सर्च कर सकते हो कि पानी जो है उसमें वाटर मेमोरी सेल्स होते हैं। ठीक है, तो इस बात का आपको खास क्या, अब मान लीजिए एक जज साहब है, ठीक है, जज साहब अपनी टेबल पे बैठे हैं, उनके टेबल पे हमेशा एक पानी का ग्लास रखा रहता है। जब भी उनको प्यास लगती है वो उस पानी को ग्रहण कर लेते हैं। लेकिन वो पानी सिर्फ पानी नहीं होता, वो पानी के अंदर जो मेमोरी सेल्स होते हैं, कोर्ट रूम में चल रही जितनी भी नेगेटिव बातें होती हैं वो सारी उन, उस पानी के मेमोरी सेल्स में स्टोर्ड रहती है। एक लॉयर है, उसके सामने कोई क्लाइंट बैठा है तो हमेशा पानी के ग्लासेस जो है वो आपकी Office टेबल्स पे हमेशा रखे रहते हैं। तो मेक श्योर करें कि कभी भी आप अगर पानी को ग्रहण करते हैं तो उस एरिया में कभी भी नेगेटिव बातें ना हो, नेगेटिव एनर्जी ना हो। और एक और उपाय, पानी को ग्रहण करने से पहले आप एक और उपाय कर सकते हैं। आप पानी को सिर्फ अपने थोड़ा सा मुंह के पास लाके यहाँ पे कुछ पॉजिटिव बातें बोल सकते हैं। पॉजिटिव बातें क्या हो सकती है? ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, जय माता दी, I am stress free, मेरे पास किसी प्रकार का कोई स्ट्रेस नहीं है, मैं लाइफ में बहुत खुश हूँ, मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ, ठीक है, मैं रोज़ पैसा कमा रहा हूँ, मेरी लाइफ में पैसे का फ्लो बहुत तेज है, सब कुछ मेरी लाइफ में बहुत अच्छा है, किसी प्रकार का कोई भी परेशानी मेरे जीवन में नहीं है, मेरा जीवन जो है, मेरी लाइफ जो है वो बहुत बढ़िया चल रही है और आगे भी बहुत बढ़िया चलेगी। सिर्फ आपने इतना इस पानी को बोलना है, जितना भी इसके अंदर नेगेटिविटी स्टोर्ड होगी वो ऑटोमेटिकली पॉजिटिविटी में कन्वर्ट हो जाएगी। और जब आप पानी को पॉजिटिव एनर्जी देकर ग्रहण करोगे तो आप अपनी लाइफ में कुछ ही दिनों में, ज्यादा नहीं, दो से तीन दिनों में आप अपनी लाइफ में ये चेंज फील करना शुरू कर दोगे कि वाकई में जो आपको डेली बेसिस पे इतना हैवी स्ट्रेस हो रहा था वो धीरे-धीरे कम होना शुरू हो गया है।